दोस्तों आज हम पहुंच चुके हैं Gorakhpur railway station. और Gorakhpur railway station पूरे भारत का नहीं नहीं बल्कि पूरे विश्व में नंबर वन स्थान रखता है। और इसकी लंबाई की अगर हम बात करें तो तेरह सौ छाछठ दशमलव तीन तीन मीटर इसकी लंबाई है। और इसको अंग्रेज़ों द्वारा अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में इसको शुरू किया गया था इस रेलवे स्टेशन को, जो अभी भी यहाँ पे अंग्रेज़ों द्वारा बनाई गई दीवारों और बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं। अभी हम प्लेटफार्म नंबर सिक्स पे मौजूद हैं और इस यहाँ से हम चलेंगे सीधे प्लेटफार्म नंबर एक की तरफ और उसके बाद वहाँ के दिखाते हैं दृश्य कैसा है।
वन और टू सेम प्लेटफॉर्म पे बना दिए हैं क्योंकि इतना लंबा प्लेटफॉर्म था भाई, उसका कैसे इस्तेमाल होता, तो इसलिए वन और टू को एक साथ ही बना दिया है। कि यहाँ पे मेंशन है, आपको नौ प्लेटफॉर्म्स देखने को मिल जाएंगे गोरखपुर जंक्शन पे, और यही है दुनिया का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म। तो बाहर से ऐसा दिखता है अपना गोरखपुर जंक्शन। वर्ल्ड का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म है। इतना लंबा है कि यहाँ पे दो ट्रेनें एक साथ लगाई जाती हैं और आराम से ऑपरेट होती हैं, कोई समस्या नहीं आती है। यहाँ से नज़ारा देखोगे ना गोरखपुर जंक्शन का तो समझ जाओगे कितना बड़ा रेलवे स्टेशन है। ये देखो, गोरखपुर जंक्शन पे आपको रिटायरिंग रूम और डोरमेट्री दोनों ही देखने को मिल जाएगी और इसकी बुकिंग भी आप हाल के हाल आके कर सकते हैं। अभी हम आए थे तो हमने करी थी, ठीक है ना। और जो हमने बुक करा था वो लिया था ये एसी डोरमेट्री केबिन, जिसमें तीन घंटे का सिर्फ डेढ़ सौ रुपये देना पड़ता है। मतलब आपको तीन चार घंटे रुकना है, मस्त एसी वाला है ये रूम, ठीक है, केबिन है और टॉयलेट वगैरह की सारी फैसिलिटीज़ भी मिलेंगी आपको। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि आपको तीन घंटे छः घंटे रुकना है तो उसी हिसाब से पेमेंट करना है, नहीं तो आप बाहर जाएंगे होटल लेंगे तो भाई साहब वो तो महंगा ही पड़ेगा ना। तो ये बहुत अच्छी।